दोस्तों आप सभी का हमारे एट्यूब चैनल में बहुत बहुत सागत है दोस्तों अगर आपकी आखें खास रात के एक से तीन वजे के आस पास खुलती हैं तो या ख़बर जानकर आपके रूंटे खड़े हो सकती हैं जिहां दोस्तों एकीनन आप डर जाओगे तो दोस्तों कैसे आईए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों या दुनिया रहस्यमी बातों से भरी पड़ी है ऐसे में आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर रात में एक से तीन वजे का समय अशुब समय क्यों माना जाता है दोस्तों क्यों इस समय आखे खुलने पर नकारात्मक उर्जा का ऐसास होता है दोस्तों आपको बता दें एदिया आप एक से तीन वजे के वीज अचानक उठती हैं या जागती है तो कोई चीज आपको वावानात्मक रूप से परेशान कर सकती है आपके शरीर में बनने वाली सकारात्मक उर्जा भी इससे प्रभावित हो सकती है तो दोस्तों ऐसे मैं जानते हैं रात में आखिर एक से तीन बजे का समय अशुब क्यों माना जाता है लेकिन उससे पहले हमारे इस वीडियो को आप लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए अब चलिए दोस्तों जानते हैं इस वीडियो के माद्यम से जरा विस्तार से की रात में एक से तीन वजे का समय अशुब क्यों माना जाता है आईये जान लेते हैं दोस्तों ऐसा क्या है इस समय में आईये जानते हैं देखे दोस्तों आधी रात के समय में ना ही किसी देवी देपता की पूजा की जाती है और ना ही कोई शो शराबा होता है और ना ही मंदिरों के दरबाजे खुले होते हैं ऐसे में सूर्य उद्य भी नहीं होता है इसी कारण या समय नकारात्मक उर्जा के लिए बहुती शक्तिशाली माना जाता है दोस्तों इस समय ये उर्जा सोगुना शक्तिसाली हो जाती है और इसी समय में सिद्धियां प्राप्त करने के लिए तांत्री कई परकार की साधना करते ही जैसे की बली देना और गुप्त साधना करना इसमें शामिल है दोस्तों तंत्र विद्या के नुसार रात्री की एक से तीन वजे तक साधना या दी हुई वली सबसे ज़्यादा फलीभूत होती है इसलिए एक तांत्रिक के लिए या समय बहुत माइने रखता है दोस्तों इन वातों को ध्यान में रखते हुई ऐसा माना जाता है कि इस समय ज्यादा तर शैतानी शक्तियां ब्रामांड में घूम रही होती हैं और इसलिए तांतरिक के लिए या समय बहुत ही शुब माना जाता है लेकिन दोस्तों ये समय आपके लिए बहुत ही खतरनाक है और बहीं फिल्मों में भी आधी रात का समय बहुत ही खतरनाक दिखाया जाता है दोस्तों तीन वजे के आस पास ही फिल्मों में घड़ी आकर रुख जाती है जिसके बाद गुरी घटनाएं होती है वहीं दोस्तों संख्यातीन को भी अशुब माना गया है दोस्तों हम आपको जरूरी जानकारी एक और बता दें कि कभी भी रात में सोते समय भूत प्रेत आत्माओं की बातें ना करें ऐसे समय में कभी भी आप उठें या बाहर जा रही हूं तो चवराओं से बचकर निकलें और ऐसे इस्तान पर ना जाएं जहां पर किसी की बली भी जाती हो या भूत बादा बगाने का दावा किया जाता हो दोस्तों नदी पुलसड़क पार करते हों या किसी जंगल से गुजरते हों या फिर अचानक से रात के तीन वजे नीद खुल जाए तो ऐसे समय में आप अपना काम करके वगवान का इसमन जरूर करें इसी में ही आपकी बलाई है तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही उम्मीद करता हूँ आज के वीडियो में हमने आपको जो भी जानकारी दी आपको पसंद जरूर आई होगी चलिए वस्तों मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई और थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो